इस वीडियो में आप लोग को NCRT Solution for Class 7 English Honeycomb, Dad and the Cat and the Tree जो पोयम है उसको हम इस वीडियो में बताने जा रहे हैं Now look, page number 110 of Working with the Poem, question number 1 देखिए आप लोग, देखा बच्चों कि Why was Dad sure he would not fall? मतलब कि Dad को इतना अपने आप भरुरसा क्यों था कि वो नहीं गिरेंगे? Solution, the Dad was sure he would not fall because he was a good climber क्यों क्या थे? वो एक good climber थे Question number 2 देखिए आप लोग, which phrase in the poem expressed Dad's self-confidence best? Answer, write just leave it to me is as easy as being into a climber like me Describe plan A and its consequence According to a plan A, father would have reached the tree top with the help of the ladder However, the ladder slipped and father fell on the ground Question 4 देखिए आप लो कि Plan C was success What went wrong with, wrong then? Plan C क्यों सक्सेज हो गया था? तो वाला कि उसके बाद क्या हुआ? क्या गलती होई? Even though plan C was success, it did not work out as planned The moment the father reached the tree top, the cat jumped and touched the ground and was again out of the father's reach Now question 5 The cat was very happy to be on the ground मतलब की बिल्डी जो है जबी में पहुँशे काफी खुश हो गई थी Pick out the phrase used to express this idea एक phrase निगा लो तो उसमें क्या किया था? Smiling and smirking Okay, this is the answer Question 6 देखिए बैच्चों Describe the cat and the dad situation in the beginning and मतलब की cat और dad की जो situation थी Starting में वो क्या थी उसको describe करो And or at the end of the poem और poem के अंती में जो situation थी उसको भी describe करो आपका Answer At the onset, the cat was stuck on the tree and father was confident to be able to drive it away Okay By the time the poem ended, the cat was free and the father got stuck in the tree इसका मतलब यह हुआ जब starting में क्या हुआ था? कि बिल्ली जो है पेड पर फसी हुए थी और फादर जो थे उनको इतना confident था कि वो बिल्ली को वहां से निकाल लेंगे तो जब poem के end में पहुँचा गया तो क्या मालूँ पड़ता कि बिल्ली जो है वहां से निकल कर free हो गई थी तेकि dad जो थे वहां पर फस गया थे पेड़ पर नौ कुशनम सेवन वाइंड वेंड डिट्स डैट से इच अब दा फालोविंग बोला कि वाई और वेंड कब और क्यों यह जो वर्ड दिया गया है यह उन्हों है और रभिश है इन सारो वर्डों का इस तवा उन्होंने कब किया था फर्स्ट नमबर देखिए आपका फर्स्ट आपका तो यह तब उन्होंने यूज किया था फाल के बारे में नमबर टू रिखा पच्छों नेवर माइंड तो यह वर्ड कभी उचके कह था हैविंग फालें टू ग्राउंड जब वो जमीन पर गिर गया था फादर डिड नाट गीब अप उन्होंने हिम्मत नहीं छोड़ा कि जोग जो है उन्होंने कब खाता लुकिया फाल इस वाइफ गया फाल रहें किप्लान बी किया कि फांड इस वाइफ वार्निंग टू बी उन्होंने अपने वाइफ को वाइब की वार्निंग जब उनकी वाइब जो वार्निंग दे रहे थी तब उनने बोला फन्नी जो मजाग कर रही हो ओके फोर्थ पॉइंट लिखा वच्छो इसमें आपका रभिश के बारे में तो after the second fall जब वो दूसरी बार गिरे उसके बाद विन इस वाइफ इंटर वेंड सेंग उनन जब दोबारा बोला कि that heat might break his neck और अपनी गर्दन मत तोड़ लिएगा कि again dismissed her लिखा concern बाई सेंग उननने फिर दोबारा अब की concern किया कि रभ इश्वेकूफ क्या अफालत वाले बाते कर रही है उनने बोला ऐसा ठीक है कुछ नहीं देखिया अब लोग do you find the poem humorous okay humorous का मतलब पच्छो होता है हास सिकर होता है क्या यह poem जो है हास सिकर थी हसाने वाली थी read aloud lines line को तेटेश पढ़ो which make you love जिसकी वैसे तुम्हें हसी आई उस line को तेटेश पढ़ो दखो of course the poem is full of the humor मतलब यह poem जो है वह हास से भरी हुई है the narrator's father falling over and over again was quite humorous okay जो उसके पिता जी थे जो पापा थे वह बार बार गिनने के वैसे यह आप जो है ना वह काफी हास कर होगी गिनने के वैसे आपका ओके यह नहीं मत देखिए आप लोग कि the cat gave a ill and sprang to the ground मतलब यह हुआ कि वह लाइं कौं कों सी जब मतलब की जहां पर हसी आई cat gave a ill cat cheeky और जमीर पर कुद गई तब आप हसी हो लिए थी इट सिलिप यह सिलिप खा गयते he landed in the flower bed जब वह पेड़ से सिलिप खा गयते और flower bed में किरे थे तो वह साई line दी जो दी जो काफी हासर करती है और यहां पर देखिए आपर यहां पर वेरी शार्ट टाइप जो कोश्टन है यहां पर बुक में दिया नहीं है तो मैंने इस कोश्टन अपने मन से बनाए है जो कोश्टन को आपको अपने नारेटर's father try to climb the tree का मतलब ही होता है कितनी बार नारेटर के जो फादर जो पिता जी थे वो पेड़ पर चड़ने की कोशिस किये और उन्होंने कैसे किया उनके प्लान क्या थे आंसर देटर's father try to climb the tree thrice तीन बार कुश्ट किये तू डू सो उन्हें ऐसा किया क्योंकि एक्जेक्टिव प्लान एप्लान बी एंड प्लान सी ये था आपका आंसर आपका कुश्ट रोओ देखें स्टेट एन एजिक्टिव यूस्ट्राइब बताऊ जिसकी वैसे ट्री को डिसक्राइब किया था वह कौन साजिट्व वर्ड आपका है तो दिक पढ़े था ना सीडी कहां से मिली आंसर देटर फादर गौट दा लेडर फ्राम दा गार्डेन शेट गार्डेन शेट से मिली आपका कुश्ट फूर्द कि वाई डिट प्लान भी फेल क्यों हो गया फादर स्वंग हिंसेल्फ आना ब्रांच मत्तब फादर जो है पेट पर जो है साखा पर लटक गये थे और ब्रांच ब्रोब और जो साका थी जो डाली थी वो टूड गए थी दस्ट प्लान भी फेल तब प्लान भी फेल हो गया आपका अगर वो डाली फूटती नहीं तो प्लान भी क्या होता सकसे हो जाता ओके अब अच्छा कुश्ट मैंने यह जो शार्ट उस टोन को बताओ जब उसकी पिता जी अपने वाइब को जो है जब वार्निंग कर रहे थी तो उसमें यूज कर रहे था टोन को When his wife warned him the first time father was really astonished. He thought how a good climber like him could fall. The second time his wife warned him he laughed at her finding her warning to be a funny joke. Discidée बान अ, प्लान अ, प्लान की, प्लान एन रिजय प्लान को बिर्चस बासांत वार्न पिता ही ठीज सावं घरूगोर्स However, the latter slipped and father fell on the ground. Then, tabhi, he thought of plan B, he swung himself on the branch, but the branch broke and father again fell on the ground. Finally, he thought of plan C, he thought of climbing the garden wall. However, even that did not work as planned. The moment of the father reached the tree top, the cat jumped and touched the ground and was again out of the father's reach. It is the answer, okay? If you liked this video, please like, share, comment, and if you haven't subscribed, you will be subscribed to the next video. Thank you.